हेलो दोस्तों वेलकम टू टेक्नो इंफिनिटी दोस्तों आज की हमारी वीडियो नंबर 11 है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कोई भी ट्राइंगिल राइंगिल ट्राइंगिल है या नहीं और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग से प्रोग्राइम की तुरू किशी भी सर्किल के एरिया को कैसी गयर्कुलेट कर सकते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में वहां से जाकर उसको देख लेए अब आते हम लोग अपने में प्रोग्राइम पर जिसमें हम लोग पाइथोग्रस थियोरम का यूज करेंगे तो देखें यहां पर हमें सबस्के प्रूफ करना है कि तो उसके लिए हमको उसकी तीन साइट चाहिए होंगी और हम लोग यहां पर पाइधोगरस थियोरम यूज करेंगे तो यहां पर हम उसी के रिप्रेजन्ट जैसे करते हैं पर पार पट निूस पर्पिंडिकूर और वेरियबस ले लिए है है इसको मैंने एच वाई पी से रिप्रेजेंट कर दी है पर पेंडिकुलर को भी और बेस को बेस से तो अब हम सबसे पहले प्रेटेफ में स्टेटमेंट लिखेंगे है एंटर हाइप ट्रेज्यूस तो हम लोग लिखने के बाद हमें हैप एच वाई पी जो हमारा वेरैंबत हाईप उसमें हम ऊसके लोग अपनी वैडियू को स्टोर करा देंगे उसमें लोग परपेंडिकुलर को एंटर कर आएंगे तो हम लोग एंटर परเปंडिकुलर New York हम् के बाद अप हमें सेम काम यहां पर भी करना इसके अपर स्टेटमेंट के अंदर पर्सेंटेज डिक यूज करना क्योंकि हम लोग इन टीचर टाइप यहां पर यूज कर रहे हैं इस वजह से तो परसेंटेज डी और उसके बाद हम लोग उसके आगे address of perp में perp में हम लोग अपने perpendicular की value को store करा देंगे और इसके बाद हमारा type base तो यह जो ऊपर यह जो 6 step है यह बिलकुर सेम चलेंगे बस यहाँ पर नाम change होगा और उनकी जो location है store होने की वो change होगी enter base और उसके बाद scanf %d address of space में हम लोग उसको store करा तो यह पूरा चाहें तो हम एक ही में कर सकते हैं यह जो तीन 6 line में यूज करें यह एक line में मतलब दो line में भी हो जाएगा printf और scanf की एक line में लेकिन यहाँ पर मैंने इस लिए कर रहा है था कि हम लोग बारी बारी से एक एक चीज को एंटर करें तो हम लोगों को प्रोग्राम भी समझ में आगा इसको एक line में नहीं लगा सकते से वज़े से मैंने स्क्यू लिख दिया है तो आप फूब यह फॉर्मुला तो पता ही होगा तो उसी कहां में यह यूज करना है तो देखिए मैं पनाम का वेरियेबल लिया है उसमें मैं कर रहा हूं पर्फ면ि कुलर के स्क्वायर और बेस्के स्क्वायर की सम की वैल्यू को खोड़ा हूं तो एंदर देखिए मैं क्या करें पर्फिंडिकुलर के इंच्वाएर करना तो चाकि हमारा सब्संसर्वात 되कोर लग और यह यहांप ज़ीं बेता हूं और उसके बाद हमें बीच में लगाना है addition का अपना sign तो यहां पर हम लोग लगाएंगे addition इसके बाद हमें किसको add करना base के square को हम लोग base का square यहां पर लेंगे base into base temp जैसे मैंने ले तो दूसरा मैं temp लिए ले रहा हूं यहां पर उसके अंदर हम लोग अपने हाइपट न्यूस का जो square है उसको store कराएंगे तो यहां बस हमें क्या लिखना है दोनों equal हैं इसका मतलब की triangle हमारा right angle तो if में condition पास करेंगे कि temp और temp2 की value अगर बराबर है दोनों सेम है हम लोग printf में क्या लिख देंगे कि ट्राइंगल इस राइट एंगल ट्राइंगल यह आपके यहां पर समझ में आगे होगा टेम्प और double equal to यहां पर यूज करेंगे single equal to नहीं यूज करेंगे क्योंकि मैंने operators वाली वीडियो में भी बताया हुआ आपको कि single equal to assign करने के लिए यूज करते हैं और double equal to comparison के लिए यूज करते हैं तो हमने if तक यहां पर कर दिया अब इसके बाद हम लोग आएंगे else में तो else में हम लोग बस लिख देंगे कि triangle जिससे आपको हर एक लाइन में क्या क्या हो रहा है चीज़े समझ में आ जाए तो आपको यहां पर और clearly चीज़े समझ में आ रही होंगी चलिए अब हम लोग अपने प्रोग्राम को रन कराते हैं अब देखिए रन कराने के बाद सबसे पहले कहेंगा एंटर हैपटनी उस तो हमने वह जो पाइथाओर ट्रिपल से हैं उसमें पहली मैंने डाग दिए 5-4-3 वाला तो वह मैंने लगाए तो देखिए आगे ट्राइंगिल इसके बाद यहां पर मैं आपको एक और पाइथाओरियन ट्रिपल एंटर करके दिखाऊंगा जो है 15 नाइन और 12 वह वाली वह एंटर करें दिखाऊंगा और मैं आपको दिख जाएगा आंसर हमारा प्रिंट ओकर के आ जाएगा और लास्ट में मैं ऐसी कोई भी रैंडनम नंबर्स डालूँगा जो कि मतलब हमारी पाइथागरस्ति और हमको वैरीफाइग मतलब करेक्ट नहीं करते हैं तो उससे आपको दिख जाएगा कि हमारा प्रोग्राम एकदम करेक्ट है 159 और 12 यहीं हम लोग पिर एंटर करेंगे पाइराइट अंगिल ट्रा रैंपो डाउंलोड कर सकते हैं थैंक्स वर ओड्राइप